हेलो स्टूडेंट्स, तो हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे इंडियन Pharmacopoeia. तो इंडियन Pharmacopoeia पढ़ने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि Pharmacopoeia क्या होता है। तो फर्स्ट Pharmacopoeia का मतलब क्या है, ये एक ग्रीक वर्ड से आया था जिसके, अ, मतलब दो वर्ड्स को मिला के बनाया गया था, फार्माकोन और, अ, पिया। तो फार्माकोन का मतलब होता है ड्रग और पिया का मतलब होता है टू मेक। तो मतलब कि ड्रग कैसे बनती है, ड्रग को कैसे बनाया जाता है, उसके सारे मेथड्स, वो सब कुछ Pharmacopoeia के अंदर आते हैं। तो Pharmacopoeia का मतलब होता है ड्रग कैसे बनाई जाती है, वो सारे जो भी उसके केमिकल फार्मूला होंगे, जो भी उसका मेथड होगा, टेस्टिंग करने का जो भी मेथड होगा, हम क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स ले रहे हैं, वो सब कुछ क्या है Pharmacopoeia के अंदर आता है। तो Pharmacopoeia एक ऑफिशियल स्टैंडर्ड्स की बुक है जो कि गवर्नमेंट ने दी है। इसके अंदर, अ, ड्रग के स्टैंडर्ड्स आएँगे और आइडेंटिफिकेशन टेस्ट आएँगे। तो ये किस लिए बनाई जाती है, ये मतलब एफिकेसी को, पोटेंसी को और स्टैंडर्ड्स को, अ, सही रखने के लिए बनाई जाती है ड्रग्स का। तो ड्रग्स के हम स्टैंडर्ड्स को मेंटेन करके रखें, इसलिए हम ये बुक को बनाते हैं। ये बुक मतलब कि स्टैंडर्ड्स दिखाती है हमारी टेस्टिंग के, हमारी सॉल्युबिलिटी के और हमारी मैन्युफैक्चरिंग के, सब चीज़ के। तो जो भी हम इंडस्ट्री के अंदर जो भी काम कर रहे हैं या फिर कोई हम रिसर्च कर रहे हैं, तो कोई भी हम फील्ड में मैन्युफैक्चरिंग का कोई भी प्रोसीजर कर रहे हैं या टेस्टिंग कर रहे हैं, हर चीज़ के अंदर हमें Pharmacopoeia को फॉलो करने की ज़रूरत होती है। तो Pharmacopoeia को फॉलो करके ही हम सारे प्रोसीजर्स को कर सकते हैं। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे कि Pharmacopoeia में क्या-क्या होता है। Pharmacopoeia में क्या होता है, it contains collection of monographs और पब्लिश्ड बाय ऑथराइज्ड बॉडी। तो मतलब कि जो Pharmacopoeia है इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर मोनोग्राफ्स का कलेक्शन होता है और ये जो Pharmacopoeia है ये गवर्नमेंट जो अथॉरिटीज़ होती हैं उनसे पब्लिश करवाया जाता है। तो गवर्नमेंट, अ, मतलब बॉडीज़ कौन सी हो गई, जैसे कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हो गई, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, इसके अलावा हो गई फार्मास्यूटिकल कमेटी। तो ये जो भी गवर्नमेंट बॉडीज़ हैं इनसे हम पब्लिश करवाते हैं Pharmacopoeia को। अब हम बात करेंगे कि मोनोग्राफ क्या होता है। जो हमने पढ़ा था कि कलेक्शन ऑफ मोनोग्राफ होता है इंडियन Pharmacopoeia के अंदर, तो मोनोग्राफ होता क्या है? मोनोग्राफ एक डिटेल्ड कलेक्शन होती है ड्रग की सारी इंफॉर्मेशन की। मतलब पर्टिकुलर एक ड्रग हमने ले ली, जैसे पैरासीटामोल ले ली पीसीएम, तो इसकी डिटेल्ड मतलब कि पूरी डिटेल होंगी इसकी इंडियन Pharmacopoeia के अंदर। जैसे कि इसकी केमिकल फार्मूला क्या है, केमिकल फार्मूला ऑफ पैरासीटामोल, इसके अलावा कि इसकी स्ट्रक्चर क्या है पैरासीटामोल की, पैरासीटामोल की सॉल्युबिलिटी क्या है, पैरासीटामोल को हम कितना मतलब एमजी लेंगे, अगर हमें 500 एमजी बनानी है, 100 एमजी बनानी है तो हम कितना कंटेंट लेंगे। इसके अलावा हम पैरासीटामोल बनाने के बाद क्या टेस्ट परफॉर्म करेंगे और कैसी कलर की होनी चाहिए और हार्डनेस क्या होनी चाहिए इसकी। तो मतलब जो भी हम चीज़ें पढ़ रहे हैं वो सारी की सारी किसमें आएंगी, मोनोग्राफ्स के अंदर आएंगी। तो मोनोग्राफ्स क्या है, collection of detailed information of particular one drug. तो मतलब एक ड्रग की पूरी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन की वो कहाँ से हमें मिली है, उसका सोर्स क्या है, हमने पीसीएम पैरासीटामोल कहाँ से हमने ली, ठीक है, उसके बाद हमने लेने के बाद उसको कैसे टेस्ट करना है कि अच्छी क्वालिटी की है या नहीं, तो जो टेस्ट का प्रोसीजर है वो भी, अ, मोनोग्राफ के अंदर होगा। इसके अलावा हमने टेस्ट करने के बाद उसको ड्रग मैन्युफैक्चर करने के लिए भेज दी, तो ड्रग कैसे बन रही है, वो हमने कैप्सूल बनाना है, टैबलेट बनाना है, या हम पैरासीटामोल का क्या-क्या डोसेज फॉर्म बना सकते हैं, वो सारी डोसेज फॉर्म भी इसके अंदर आएंगी। और मोनोग्राफ में क्या आएगा कि हमने जो डोसेज फॉर्म बनाई है उसका प्रोसीजर क्या रहेगा, एक्सीपिएंट्स हम क्या-क्या यूज़ कर सकते हैं पीसीएम के साथ, और कौन से ऐसे एक्सीपिएंट्स हैं जो हम यूज़ नहीं कर सकते, और इसके अलावा ऐसे कौन सी चीज़ें हैं जो पैरासीटामोल के साथ कॉन्ट्राइंडिकेट कर सकती हैं, पेशेंट को ख़राब कर सकती हैं, मतलब, अ, हेल्थ ख़राब कर सकती है अगर हम पैरासीटामोल के साथ कोई और एक्सीपिएंट देते हैं तो। इसके अलावा और भी बहुत सी चीज़ें आती हैं, जैसे कि हमने डोसेज फॉर्म बना ली, उसके बाद जब हम उसकी टेस्टिंग करेंगे तो टेस्टिंग करने के बाद कैसा रिजल्ट आना चाहिए जिससे कि हमें पता लगे कि ये कैसी ड्रग बनी है, एक अच्छी क्वालिटी की बनी है या नहीं बनी है। अगर इसके रिजल्ट जैसे कि अगर हम बात करें इसकी हार्डनेस वन टू फाइव तक आ रही है और मोनोग्राफ में लिखा है कि वन टू फाइव अगर हार्डनेस है पैरासीटामोल टैबलेट की तो ये हार्डनेस ऑफिशियल स्टैंडर्ड्स में लिखी हुई है, तो ये सही हार्डनेस है, मतलब ये टैबलेट हार्डनेस के पॉइंट ऑफ व्यू में अच्छी टैबलेट बनी है। और अगर ये हार्डनेस सिक्स तक है या वन से कम है तो मतलब ये टैबलेट सही नहीं बनी है। तो ऐसे ही है कि हम जो भी टेस्ट परफॉर्म करेंगे, हम जो भी फॉर्मुलेशन करेंगे, हम सारी की सारी ये ऑफिशियल स्टैंडर्ड्स की जो बुक है Pharmacopoeia, इससे हम मैच करते हैं। तो इसके बाद हम बात करेंगे इम्पोर्टेंस क्या है Pharmacopoeia की, मतलब Pharmacopoeia हमने क्यों बनाई, ये बुक हम क्यों लेकर आए ऑफिशियल स्टैंडर्ड्स की, क्यों? क्योंकि लिए हमें, अ, जैसे कि अब किसी ने पैरासीटामोल बनाया तो उसने कुछ भी इंग्रेडिएंट्स ऐड कर दिए, तो वो किससे टेस्ट करेगा कि ये सही ऐड हुए हैं या नहीं हुए, ये सही से एक्शन करेगी या नहीं करेगी। तो हमें कोई ना कोई स्टैंडर्ड चाहिए अपनी टेस्ट को मैच करने के लिए। अब जैसे एग्जाम्पल कि हमने कोई केक बनाना है तो हम पहले उस केक बनाने की रेसिपी को लेंगे, तो रेसिपी हम कहाँ से लेंगे, स्टैंडर्ड्स की बुक से। तो हमने रेसिपी ली, उसको बनाया, बेक करा, बेक करने के बाद जब उसकी टेस्टिंग करेंगे कि ये सही बना है या नहीं बना है। केक को टेस्ट करने के बहुत से मेथड होते हैं, तो ज-, वैसे ही हम टैबलेट के मेथड्स को यूज़ करेंगे। तो जब हम उसको टेस्ट करेंगे तो जो उसका रिजल्ट आएगा तो वो भी हम स्टैंडर्ड की बुक से मैच करेंगे।
कि जो हमने चीज़ को टेस्ट करके बनाया है रेसिपी लेकर बुक से, तो वो सही बनी है या नहीं बनी है। तो उसके लिए हम ये बुक लेकर आए कि जो हम रिसर्च कर रहे हैं या कोई प्रैक्टिस कर रहे हैं मेडिसिन की या कोई डायग्नोसिस की, तो उससे हम स्टैंडर्ड से मैच करने के लिए हम ये Pharmacopoeia को लेकर आए हैं। तो सबसे बड़ा इसका इंपॉर्टेंस तो यही है कि हम मैच करने के लिए लेकर आए हैं। दूसरा है कि यूनिफॉर्मिटी और कंट्रोल करने के लिए किसको, स्टैंडर्ड्स को, मतलब जो हम ड्रग के स्टैंडर्ड्स को यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि, अ, एक ग्लूकोज का स्टैंडर्ड भी सेट है कि फास्टिंग ग्लूकोज इतनी आनी चाहिए या, अ, आफ्टर मील लेने के बाद इतनी आनी चाहिए ग्लूकोज, मतलब कि जो ब्लड शुगर हो गया लेवल, तो वो क्या है, वो भी एक तरह के स्टैंडर्ड्स हैं जो कि हमारे इंडियन गवर्नमेंट ने फिक्स कर रखे हैं कि ये स्टैंडर्ड है। तो वो स्टैंडर्ड्स को फिक्स करने के लिए हमने ये जो Pharmacopoeia है इसलिए आया है मार्केट में। तो मतलब कि जो इंडियन Pharmacopoeia है वो क्या है, सिर्फ इंडिया के स्टैंडर्ड्स को दिखाता है। तो जो भी मतलब हर कंट्री के अपने अपने फार्माकोपियाज आते हैं, जैसे यूएस का यूएस Pharmacopoeia, ब्रिटिश का ब्रिटिश Pharmacopoeia, तो ये जितने भी कंट्रीज़ के फार्माकोपियाज आ रहे हैं वो क्या करें, पूरी कंट्री को स्टैंडर्ड्स देते हैं। तो जैसे कि इंडिया ने स्टैंडर्ड्स दिए कि जो ब्लड ग्लूकोज लेवल है वो ब्लड ग्लूकोज लेवल फास्टिंग में कितना होना चाहिए, 120 से बिलो होना चाहिए, बिलो 120। तो अब ये ग्लूकोज लेवल हो सकता है कि दूसरी कंट्री में कुछ और होगा। तो ये जो स्टैंडर्ड्स दिए हैं, अगर ब्लड, ब्लड ग्लूकोज इससे ज़्यादा आ रहा है तो मतलब कि ये नॉर्मल ग्लूकोज नहीं है पेशेंट का, उसको हो सकता है डायबिटीज़ हो या सिम्टम्स हो डायबिटीज़ के। अगर इससे कम आ रहा है और बहुत ज़्यादा कम आ रहा है कम लेवल पे, तो वो क्या है, वो हो सकता है ब्लड शुगर लेवल कम हो पेशेंट का। तो ये जो स्टैंडर्ड है ये किसने दिए, गवर्नमेंट की स्टैंडर्ड्स की बुक ने दिए। तो ये जो स्टैंडर्ड्स हैं ये हम मैच करते हैं टेस्ट के साथ। तो अब हम बात करेंगे नेक्स्ट कि हम जो एडल्ट्रेटेड ड्रग्स होती हैं उनको कम करने के लिए, मतलब एडल्ट्रेशन क्या होता है, मिक्सिंग, मतलब मिलावट करना। हम किसी भी चीज़ में मिलावट कर सकते हैं, तो वो उस मिलावट को रोकने के लिए, मिलावट क्या करती है, जो भी हम एडल्ट्रेशन कर रहे हैं किसी भी ड्रग का या किसी भी, अ, बीवरेजेस का या किसी भी, अ, फूड आइटम्स का, तो जो भी हम एडल्ट्रेटेड करेंगे किसी भी आइटम को, तो वो क्या है, वो पेशेंट को जाकर, अ, कोई ना कोई इफ़ेक्ट ज़रूर देगी, जिससे कि पेशेंट को, अ, कोई ना कोई डिजीज़ हो सकती है, इन्फेक्शन हो सकता है। तो उस एडल्ट्रेशन को रोकने के लिए हमने क्या किया, स्टैंडर्ड्स की बुक को मेंटेन करा कि जिससे क्या हो कि जो भी पर्सन ये मतलब कि कोई भी मेडिसिन बनाए तो वो स्टैंडर्ड से मैच करके ही बनाए, स्टैंडर्ड्स को फॉलो करके ही बनाए। इसके बाद है टू प्रोवाइड डिटेल्ड इंफॉर्मेशन। हमें किसी भी प्रोडक्ट की या किसी भी ड्रग की या किसी भी एक्सिपिएंट की, किसी भी प्रोटीन की, ग्लूकोज की, किसी की भी हमें डिटेल्ड इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो हमें Pharmacopoeia में मिल जाती है ईजिली। मतलब मान लो कि हमें ग्लूकोज की चाहिए, सुक्रोज की चाहिए, हमें कोई प्रोटीन की चाहिए, हमें केराटिन की चाहिए, हमें पर्टिकुलर एक प्रोडक्ट की या एक सब्सटेंस की हमें क्या चाहिए, डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन चाहिए, उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज़, फिजिकल प्रॉपर्टीज़, उसकी केमिकल स्ट्रक्चर, मॉलिक्यूलर वेट, हमें कुछ भी पता करना उस उस सब्सटेंस के बारे में तो वो हमें इस Pharmacopoeia में मिल जाता है ईजिली। लास्ट वही जो मैंने आपको बताया था कि जो हम कोई भी टेस्ट परफॉर्म कर रहे हैं तो उसको स्टैंडर्ड के साथ मैच करने के लिए ये Pharmacopoeia बनाया गया। तो ये इसकी इंपॉर्टेंस है कि Pharmacopoeia क्यों आया, इसलिए आया कि ये सारी जो चीज़ें हैं ये सब मेंटेन रहें। तो अब हम बात करेंगे हिस्ट्री की। तो जो Pharmacopoeia है ये वर्ड के, ये जो वर्ड आया था फर्स्ट टाइम 1580 के अंदर ये वर्ड आया था, ये बुक के अंदर पब्लिश हुआ था ये वर्ड, जो कि बर्गैमो इटली के अंदर पब्लिश हुई थी बुक, उसके अंदर ये नाम आया था Pharmacopoeia, वहाँ से इस नाम को लिया गया। और ये जो हिस्ट्री के अंदर अब पढ़ा जाए तो फर्स्ट ब्रिटिश Pharmacopoeia जो है वो आई थी 1864 के अंदर। 1864 के अंदर फर्स्ट ब्रिटिश Pharmacopoeia आई थी, जिसमें ब्रिटिश के सारे स्टैंडर्ड्स थे, ब्रिटिश की बुक थी और जो भी मतलब प्रोडक्ट्स थे वो सारे ब्रिटिश के ही थे। अब हम बात करेंगे सेकंड, तो जो यूनाइटेड स्टेट Pharmacopoeia है वो फर्स्ट कब पब्लिश हुई थी? दिसंबर 1820 के अंदर, जो कि दोनों लैंग्वेजेस में अवेलेबल थी, इंग्लिश और लैटिन के अंदर, दोनों लैंग्वेजेस के अंदर लिखी हुई थी। मतलब एक वर्ड का मीनिंग लैटिन में भी लिखा हुआ था और उसी वर्ड का मीनिंग इंग्लिश में भी लिखा हुआ था। तो ये जो है ये ब्रिटिश Pharmacopoeia और यूएस Pharmacopoeia की हिस्ट्री है। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट, फर्स्ट इंटरनेशनल Pharmacopoeia कब पब्लिश हुई थी? 1951 के अंदर फर्स्ट वॉल्यूम आया था और 1955 में सेकंड वॉल्यूम आया था इसका। और ये किसने पब्लिश की थी? डब्ल्यू एच ओ ने, world health organisation. World health organisation ने इसको पब्लिश किया था 1951 के अंदर। तो फर्स्ट वॉल्यूम के अंदर जो आधी बुक जो है फर्स्ट वॉल्यूम में पब्लिश हुई थी, उसका जो सेकंड पार्ट था, सेकंड वॉल्यूम था, वो 1955 में पब्लिश हुआ था। अब हम बात करेंगे फर्स्ट इंडियन Pharmacopoeia कब पब्लिश हुई थी, तो वो हुई थी 1955 के अंदर। तो 1955 के अंदर फर्स्ट इंडियन Pharmacopoeia पब्लिश हुई थी। अब हम बात करेंगे इंडियन Pharmacopoeia की हिस्ट्री के बारे में। तो इंडियन Pharmacopoeia की शुरुआत कहाँ से हुई वो हम देखेंगे। तो 1944 के अंदर इसकी पब्लिशिंग बिगिन हुई, मतलब स्टार्ट हुई, पूरी नहीं हुई। पूरी तो फर्स्ट कब हुई थी? 1955 में, बट 10 साल पहले 1944 के अंदर इसकी शुरुआत हुई थी इसको बनाने की। तो वो किसके अंडर हुई थी? Chairmanship of R N Chopra. R N Chopra ये चेयरमैन थे जिसके अंडर ये इंडियन Pharmacopoeia बनाने की शुरुआत की गई पब्लिशिंग की। उसके बाद 1946 के अंदर क्या हुआ कि जो आईपी की लिस्ट थी वो पब्लिश करी गई गवर्नमेंट के थ्रू। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आईपी की लिस्ट पब्लिश करी जिसके अंदर क्या था, 180 मोनोग्राफ्स थे बीपी के और अप्रॉक्स 100 मोनोग्राफ थे इंडिया के। तो ये जो हमने 1946 के अंदर जो हमने आईपी इंडियन Pharmacopoeia की लिस्ट पब्लिश करी गवर्नमेंट ने, उसमें क्या था कि 180 मोनोग्राफ तो हमने ब्रिटिश Pharmacopoeia के लिए थे। ब्रिटिश Pharmacopoeia का ये सप्लीमेंट था एक तरह से। क्या था? ब्रिटिश Pharmacopoeia का सप्लीमेंट। सप्लीमेंट मीन्स कि हमने उनको कॉपी करके उनकी ड्रग्स को हमने पब्लिश करवाया था अपनी लिस्ट के अंदर 180 मोनोग्राफ्स, मतलब 180 ऐसे सब्सटेंस या ऐसी ड्रग्स थी हमारी बुक के अंदर जो कि बीपी से ली हुई थी, ब्रिटिश Pharmacopoeia से हमने कॉपी करी हुई थी। और उसके साथ साथ 100 कुछ एक ड्रग्स ऐसी थी जो सिर्फ इंडिया के अंदर ही कल्टीवेट हो रही है, हमारी खुद की बनाई हुई ड्रग्स थी या हमारी खुद की कल्टीवेटेड करी हुई क्रूड ड्रग्स थी, वेजिटेबल्स थे, ऑयल्स थे जो कि हम यूज़ कर रहे हैं ड्रग बनाने के लिए। तो उसमें 100 तो हमारे थे, 180 मोनोग्राफ ब्रिटिश Pharmacopoeia के थे। उसके बाद हम बात करेंगे 1947 की। तो 1947 के अंदर फार्मास्यूटिकल ड्रग रिसर्च कमेटी बनाई गई, जिसके अंदर हम, ये कमेटी किस लिए बनाई गई, ये ब्राउचर के लिए बनाई गई। तो ये ब्राउचर के अंदर लिस्ट आई थी ड्रग्स की, जिस ड्रग्स की सारी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन इस ब्राउचर में थी। उसके बाद हम बात करेंगे 1948 की। तो 1948 के अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इंडियन Pharmacopoeia कमेटी बनाई। तो ये इंडियन Pharmacopoeia कमेटी किस लिए बनाई गई थी? बुक को लिखने के लिए और बुक को पब्लिश करवाने के लिए, जो कि खुद की इंडियन Pharmacopoeia बनाने के लिए। कौन सी बुक? इंडियन Pharmacopoeia बुक बनाने के लिए, जो कि पूरी की पूरी इंडिया की ही बुक होगी, इसमें ब्रिटिश Pharmacopoeia का कोई रोल नहीं होगा। खुद पूरी की पूरी इंडिया की एक बुक बनाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इंडियन Pharmacopoeia कमेटी बनाई। उसके बाद 1953 के अंदर first Indian pharmaceutical codex publish हुआ था। मतलब कि ये लिस्ट पब्लिश हुई थी कि जो बुक से पहले बुक का जो एक इंडेक्स होता है, कंटेंट होता है, वो सारा पहले पब्लिश हुआ था 1953 के अंदर। उसके बाद हम बात करेंगे कि हमारी फर्स्ट बुक आई 1955 के अंदर। तो इस बुक की जो कंटेंट थी वो 1953 में आ चुकी थी कोडेक्स के नाम से। अब हम बात करेंगे एडिशंस। एडिशंस कितने एडिशंस आ चुके हैं अब तक और कब आए थे, किसने दिए थे, वो सारे हम वन बाय वन करेंगे। तो एडिशंस की बात करें तो जो फर्स्ट एडिशन है हमारा वो आया था 1955 के अंदर, जो कि किसके अंडर था, डॉक्टर बी एन घोष। उस time doctor B N Ghosh क्या थे, आईपी कमेटी के चेयरमैन थे। तो ये जो चेयरमैन थे इनके अंडर ये फर्स्ट इंडियन Pharmacopoeia जो है वो पब्लिश हुई थी 1955 के अंदर। अब हम बात करेंगे सेकंड एडिशन की, तो 10 इयर्स के बाद 1966 में सेकंड एडिशन आया। उस टाइम चेयरमैन कौन थे कमेटी के? Doctor B Mukherjee. Doctor B Mukherjee chairman थे, इनके अंडर सेकंड एडिशन आया। थर्ड एडिशन आया 1985 के अंदर। 1985 के अंदर जो एडिशन आया उस टाइम चेयरमैन थे डॉक्टर नित्यानंद। तो डॉक्टर नित्यानंद के अंडर 1985 में जो एडिशन आया था, इस एडिशन की टू वॉल्यूम्स थी। टू वॉल्यूम्स के अंदर ये बुक आई थी। ये दो बुक्स जो थी फर्स्ट और सेकंड एडिशन, ये वन ही एक ही बुक आती थी। जो थर्ड एडिशन की बात करें तो इसमें बुक डिवाइड हो गई थी वॉल्यूम्स के अंदर, दो वॉल्यूम में बुक आने लगी। उसके बाद जो फोर्थ एडिशन आया 1996 के अंदर, इसके अंदर भी टू वॉल्यूम थी और चेयरमैन सेम थे डॉक्टर नित्यानंद। उसके बाद हम बात करेंगे फिफ्थ एडिशन आया 2017 में, इसके भी टू एडिशन, टू वॉल्यूम थे। नेक्स्ट है सिक्स्थ एडिशन आया 2010 में, इसके फोर एडिशन, फोर वॉल्यूम थे। फोर वॉल्यूम के अंदर ये बुक लिखी गई थी और पब्लिश हुई थी। उसके बाद बात करें कि सेवेंथ एडिशन आया 2014 के अंदर, इसके भी फोर वॉल्यूम थे। 14 के बाद जो लास्ट अभी अपडेटेड, अ, जो आया है वो है एट्थ एडिशन। एट्थ एडिशन लास्ट है, इसके बाद अभी तक 2022 तक कोई बुक दोबारा से एडिशन नहीं आया है न्यू। तो ये लास्ट जो एड, मतलब जो लास्ट पब्लिश्ड या एडिटेड बुक है वो है एट्थ एडिशन 2018। 2018 में लास्ट बुक आई थी जिसके फोर वॉल्यूम्स थे। अगर हम कॉस्ट की बात करें तो जो 1955 में फर्स्ट बुक आई थी वो लगभग 50 रुपीज़ की थी। 50 रुपीज़ में पूरी की पूरी आईपी आया करती थी। और अब अगर हम आज की बात करें 2018 वाली जो बुक है वो लगभग 70,000 से लेकर 1 लाख तक का कॉस्ट में मिलती है ये फोर बुक्स, जो पूरी की पूरी फोर वॉल्यूम्स है 2018 की। ये इसका कॉस्ट, अ, जो आज के टाइम में है वो है 70,000 से लेकर 1 लाख तक ये बुक्स आती हैं, जो पूरी की पूरी फोर वॉल्यूम 2018 की। और जब ये स्टार्ट हुई थी 1955 में तब इस एक बुक का कॉस्ट था 50 रुपीज़। तो अब हम बात करेंगे salient features of Indian Pharmacopoeia. तो हम जो सेलिएंट फीचर्स पढ़ रहे हैं इंडियन Pharmacopoeia के वो हम पढ़ेंगे 1955 के। तो हर एडिशन के अलग-अलग सेलिएंट फीचर्स हैं, बट जो एग्जाम में बहुत मोस्टली पूछे जाते हैं वो 1955 फर्स्ट जो इंडियन बुक आई थी Pharmacopoeia की, उसी के सेलिएंट फीचर्स पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो इसका फर्स्ट है कि ये जो बुक है इसके अंदर 486 मोनोग्राफ्स होते थे उस टाइम पे 1955 के अंदर। तो 486 मोनोग्राफ्स हुआ करते थे। मोनोग्राफ्स वही जो मैंने आपको बताया था, detailed information of particular one drug. तो मतलब कितने मोनोग्राफ थे? 486 ड्रग के बारे में डिटेल्ड इंफॉर्मेशन थी 1955 के टाइम में। और हम बात करेंगे नेक्स्ट कि जो लैंग्वेज थी वो थी इंग्लिश एंड लैटिन। लैटिन और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के अंदर ये आया करती थी। और दूसरी हम बात करेंगे कि जो भी फॉर्मूला था, फॉर्मूला जो भी यूज़ करा जाता था उसके लिए मैट्रिक्स, मैट्रिक्स यूज़ करी जाती थी। जैसे मैट्रिक्स के साथ वर्ड्स भी यूज़ करे जाते थे, मैट्रिक्स और वर्ड्स। इसका मतलब क्या है कि जो भी फॉर्मूला है, जैसे कि हमने फोर लिखा प्लस टू लिखा, तो ये क्या है, मैट्रिक फॉर्म है, ठीक है। तो इंडियन Pharmacopoeia के अंदर मैट्रिक फॉर्म में भी लिखा जाता था, साथ में वर्ड्स भी लिखे जाते थे, Like फोर प्लस टू। तो ये क्या है, मैट्रिक प्लस वर्ड्स, मतलब मैट्रिक के साथ नीचे ही उसके मीनिंग लिखे जाते थे वर्ड्स के अंदर। और दूसरा है कि अगर इसमें कोई टेम्परेचर की बात करें तो टेम्परेचर जो है ये सेल्सियस में लिखा जाता है, सेल्सियस के अंदर लिखा जाता है टेम्परेचर। और जो भी नंबरिंग की बात करें तो वो भी मैट्रिक सिस्टम में दी जाती है। अब अगर हम और बात करें तो सेलिएंट फीचर्स के अंदर जैसे कि हमने जो डोजेज लिखी, तो डोजेज के, डोजेज के टाइम पे हम क्या करेंगे, हम इंपीरिकल फॉर्म में भी लिखेंगे, इंपीरियल और मैट्रिक दोनों टाइप में लिखेंगे, मतलब नंबर में भी होना चाहिए और वर्ड में भी होना चाहिए डोज, क्योंकि ये डोज जो है वो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर हम डोज थोड़ी सी भी कम ज़्यादा कर दे तो क्या है, पूरा का पूरा ड्रग का डोसेज फॉर्म ही चेंज हो जाएगा। तो इसलिए जो डोज है वो हम दोनों टाइप में लिखेंगे। दूसरा है कि जो हम हेडिंग्स देते हैं, किसी भी चीज़ को हम हेडिंग देंगे तो वो हम लैटिन लैंग्वेज के अंदर देंगे, लैटिन लैंग्वेज में हेडिंग होनी चाहिए। दूसरा है कि जो भी डेफिनेशंस हैं, जो भी टर्म्स हैं या डेफिनेशंस हैं, Like सॉल्युबिलिटी क्या है, स्लाइटली सॉल्युबल क्या है, नेक्स्ट स्पैरिंगली सॉल्युबल क्या है, ये जो भी टर्म्स हैं इन टर्म्स के जो नॉन मीनिंग है वो किसी को भी नहीं पता। तो इस बुक के अंदर ये जो टर्म्स दी हुई हैं ये एग्जैक्ट टर्म्स नहीं दी होती, ये not known होती है, मतलब ये इन टर्म्स को कोई भी अच्छे से नहीं बता सकता है। जो टर्म्स हैं सिर्फ अप्रॉक्स दी होती हैं, मतलब कि सिर्फ अंदाजे से ये टर्म्स दी होती हैं कि अगर इतना सॉल्यूबल है, अगर इतनी देर में इतना एम जी सॉल्यूबल हो रहा है इतने एम एल के अंदर, तो वो सिर्फ एक मतलब हाइपोथेसिस थ्योरी है, माना जाता है, बट एग्जैक्ट ये टर्म्स नहीं दी जाती थी। 1955 के जो आईपी था उसके अंदर ये टर्म्स जो थी वो नोन नहीं थी कि हम ये सॉल्यूबल किसको बोलते हैं, स्लाइटली सॉल्यूबल किसको बोलते हैं, स्पैरिंगली सॉल्यूबल हम किसे बोलते हैं। तो ये टर्म्स तब नोन नहीं थी, बट अब ये ऐड कर दी गई हैं, अपडेटेड कर दी गई हैं। तो ये हम हमारे जो सैलिएंट फीचर्स है कंप्लीट होते हैं। इसके साथ हमारा जो इंडियन Pharmacopoeia चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। Thank you.